दोस्तों, बॉलिवुड में विलेन के किरदार को निभाने के लिए एक से बढ़कर एक कलाकार हुए। कुछ अपने हाभाव से दर्शकों को प्रभावित करते हैं, तो कुछ की डायलोग डिलिवरी अनोखी है। कुछ ऐसे कलाकार भी हैं जिनके एक्सप्रेशन्स, डायलोग डिलिवरी और कद काठी किसी नकारात्मग भूमिका को निभाने के लिए एकदम सटीक है। दोस्तों, इन्ही कलाकारों में से एक हैं अभिनेता मुकेश रिशी। मुकेश ने बॉलिवुड में ही नहीं बलकि साउथ इंडियन सिनेमा और भोजपुरी फिल्मों में भी कई प्रुभावशाली किरदारों को जिया है। दोस्तों, आज हम हमारे इस वीडियो के जरिया अभिनेता मुकेश रिशी के पारिवारिक बैक्ग्राउंड की एक जलक आप तक पहुँचाने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें और बने रहें हमारे साथ। मुकेश रिशी का जन्म 19 अप्रेल साल 1956 को जम्मू कश्मीर के कटुआ में हुआ था। इनका परिवार मूल रूप से जम्मू कश्मीर से तालुक रखता है। उनके माता पिता के नाम और उनसे जुड़ी कोई जानकारी पब्लिक डॉमेन में उपलब्द नहीं है। इसलिए हम आपको इनकी तस्वीरे नहीं दिखा पाएंगे। इनके अलावा मुकेश के भाई बहनों से जुड़ी इन्फॉमेशन भी पब्लिक डॉमेन में उपलब्द नहीं है। बात अगर मुकेश की शादी शुदा जिन्दगी की करें तो इन्होंने शादी केशनी रिशी से की हैं। केशनी फिजी से बिलॉंग करती हैं। इनकी मुलाकात मुकेश से तब हुई जब अपने ग्रेजुएशन के बाद काम के सिलसले में मुकेश फिजी गए थे। मुकेश का एक बेटा है जिसका नाम रागव रिशी है रागव भी पिता की तरह एक एक एक्टर है इन्हें फियरलेस जैसी फिल्मों में देखा गया है मुकेश के परिवार को अकसर फंक्शन्स पर देखा जा सकता है मुकेश आज अपने परिवार के साथ मुंबई में ही बस